अब्जेक्ट्रिशन की जो टाइम लाइन है उस पर बात हो रही थी हमने स्टार्ट यहां से किया कि 1965 से 80 तक हमारे पास बेसिक प्रिमिटिफ थे अलाइनमेंट थी जुमेट्रि प्रिमिटिफ थे फिर हम मूफ कर गए हमारे पास कलर इस्टोग्राम आ गई कुछ शेप के पैरमिटर आ गए लौ वट हैपन इन मिड नैंटीज और लेड नैंटीज में कुछ अर्से तक क्या चीज चली जिसके बड़ी इंपॉर्टेंट अब यह स्लाइडिंग विंडो अप्रोच किया है यहां पर मैं एक चीज करना में चाहूंगा कि जो रिसर्च होती है वो कभी भी यहां से करन्ट टाइम से स्टार्ट नहीं होती वो हमेशा फायदा उठाती है पिछले नॉलिज से इससे मुराद किया है कि अगर जब हम बा इंक्रिमेंटल का मतलब किया है कि 1950s की जो अचाहियां थी वो के जो मैथर्ट की जो अचाहियां थी वो आपने कंटीनु रखी फिर 60s के मैथर्ट 70s के 80s के तो जो जो उनकी पॉजिटिव यह स्टेंग्ट थी उनको कंटीनु किया जाता है बजाए इसके सारी सर्च को बारा में लेता हूँ कि जो 19s के algorithm है उन में by default alignment, geometric primitives, and color histograms, color के variants, appearance के method वो सब by default साथ होंगे, शामिल होंगे इसी base पे एक approach है जिसे कहते है sliding window approach पहले मैं इसके example दिखाता हूँ फिर हम बात करते है जी अब इसमें हो कह रहा है जो हमने पहली पहली approach देखी थी वो template based approach थी जिसके अंदर आप एक image देते थे एक object था उसके चेर थी उसके उपर आप move करते थे sliding window different है sliding window के है कि आप क्या करते हो कि आप एक part ले लेते हो यह वाला part जैसे यहां पर नजर आ रहा है मैं दोबारा इसको repeat करता हूँ आप देखें जरा बिलकुँ आप क्या हुआ कि यह image के ओपर filter खुद automatically चलता जाता है और हर pixel को जो इसके नीचे आ रहे है उनको uniquely classify करेगा किस unique label में for example इस particular case में यह dog को identify कर रहा है कि यह dog का chair है इसी तरह में भी इससे पीछे human था इससे नीचे chair पड़ी है यह park scene है अब हम कर कह रहे हैं हम यह कह रहे हैं कि we are classifying each window separately window के है जो इसके नीचे वाले pixels आ रहे है एक movement के वक्त तो इसका मुदब के है कि 90's के mid का time था उसम इसने sliding window approach आई जिसने एक image के ओपर window move करते हैं और हर जो उसके नीचे images आ रहे हैं उनको एक label identify करना है एक और addition वो क्या थी कि अगर image के नीचे जो object आ रहे है वो छोटा या बड़ा है तो यह automatically scale and orientation या एंगल different है या scaling है दोनों को automatically adjust कर लेता है अब यह ability कहां से है यह ability आई पिछले method से जो इससे पहले काम हो चुका था वो scaling पर यह orientation पर जब काम कर रहे थे तो orientation से मुराद हमारे पास फिर angles के उपर जब वो काम कर रहे थे तो scaling window के अंदर यह approach automatically आ गई कि जब उसने image के उपर scale करना है window ने तो उसको automatically window को बड़ा या छोटा करने की ability हो तो again मैं repeat कर आते जाना है कि वो क्या चीज़ है तो again अब हम timeline के लिहाँ से कहां पहुचे हमने कहा जी के 65 से 80 तक फिर 80 से 90 तक और फिर हम mid 90s के अंदर खड़े हैं कि जी हमारे पास सब scale sliding window जो है वो शुरू हो चुकी है